नमस्कार आप देख रहे हैं हरियाना न्यूज एक्स्प्रेस मैं हूँ आपके साथ का अजल आयर रूपकर तेश्वक्त की बड़ी खबर की ओर यमुना नगर के जगादरी में भाजपा कारयाले के बाहर पहुचकर आज किसानों ने भाजपा सरकार के खिलाफ जमकर नारे बाजी की इस दोरान खटर और मोदी मुर्दाबाद के नारे भी लगाए गए भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक सुभाश बराला आज कारे करताओं की मीटिंग लेने के लिए पहुचे थे उनकी मीटिंग अफ़ा में प्राता दस से तीन बजे तक का रखा गया था लेकिन सुभाश बराला मीटिंग समापती के दो गंटे पहले ही यहां से निकल पड़े जैसे ही इसकी भनक्त किसानों को लगी तो वे तुरंध ही भाजपा कारे अले पर पहुच गए सुभाश बराला कुछ ही मिनिटों पहले यहां से सा कुशल चले गए लेकिन उनके जाने के बाद गुच्छाए किसानों ने भाजपा कारे अले के बाहर भाजपा सरकार मुर्दबाद के नारी लगा कर अपना रोश पर कट किया यमुना नगर से हमारे समवाद दाता राजीव जाली की रिबोर्ट कि यहां पर विजेवी कारियले में सुबास बरला जो पूरो परदेश अदेक्स हैं जिसको जनता ने नकार दिया था वो पहुँचे हुए हैं हमने तुरंत काल कर दी और इनका प्रोग्राम तीन बजे तक चलना था लेकिन जैसे ही हमने काल दी एक बजे प्रोग्राम का अपना हमने सुना है कि बीच में समाप्त करके चले गए हैं भाग गए हैं और हम यहां पर अपना प्रदर्सन का नहीं के लिए पहुंचे हैं और हमको एक सूचनोर मिली है कि अभी चार बजे तिगरी गाउ में प्रोग्राम है इनका महाँ पर भी जाएंगे पूरा जोर विरोध किय था एसपी ने बोला था कि किसी किमत पर सचीवाल्या का घिराब नहीं होने देंगे रोड़ जाम नहीं होने देंगे उसको मुँ तोड़ जवाब दिया है जनता ने जनता में इतना रोज था कि उस दिन सचीवाल्या का घिराब भी हुआ और जिटी रोड़ जाम भी हुआ और आज प्रसासन को किसानों के आगे जुकना भी पड़ा तो समझोता हो चुका है वहाँ पर जो किसान हमारा सही दुआ था उसके प्रिवार के दो सदस्यों को नोकरी मिलेगी और जिस SDM, दोसी SDM है जिसके खिलाब कारवाई की मांग की थी हाई कौट के जज जो है उसकी इंकौरी करेगा और इंकौरी का समय एक महिने का रखा है और जब तक इंकौरी जारी रहेगी वह SDM काम पर नहीं आएगा वह चुट्टी पर रहेगा उसको जवर्दस्टी चुट्टी दे दी गई है एक महिने तक जब तक इंक्वारी चलेगी